गिरिजा ने बहुत गरीबी के दौर में अपने दो बेटे चेतन और भुवन की परवरिश करी और उनकी शादी कर दी। दोनों की पत्नियां काजल और दिव्या सुंदर और सुशील थीं। गिरिजा को लगा कि बेटों की शादी करके वह सारी चिंताओं से मुक्त हो गई है, लेकिन भविष्य के गर्भ में कुछ और ही छिपा था। गिरिजा बहुओं से हमेशा तंग आ जाती थी। वो दोनों कभी भी अपना काम समय पर नहीं करती थीं, जिसकी वजह से गिरिजा को गुस्सा आ जाता था।
माँ, तुम्हें जानकर बेहद खुशी होगी, मुझे नौकरी मिल गई है।
ये तो बहुत खुशी की बात है बेटा।
माँ, इसी खुशी में मैं आपके लिए ये तोहफा लाया हूँ।
ये क्या है बेटा?
माँ, आपके लिए चश्मे लाया हूँ। आप कब से कहती थीं कि मेरे चश्मे टूट गए हैं, आपको ठीक से दिखाई नहीं देता।
भगवान ऐसे बेटे सबको दे। वे दोनों माँ बेटा बातें ही कर रहे थे कि काजल गुस्से में अपने कमरे में चली गई। पीछे पीछे चेतन भी पहुंच गया। काजल गुस्से में चेतन पर बरस पड़ी और बोली,
बहुत मोटी कमाई है ना आपकी, चार पैसे हाथ में आए नहीं कि खर्च शुरू। बीवी बच्चों की तो कोई परवाह ही नहीं। हाँ।
अरे भगवान, ये क्या कह रही हो? माँ ने हमें बिना माँ बाप के बड़े कष्टों से पाला है, इतना तो हम उनके लिए कर ही सकते हैं ना।
शाम को जब सब खाना खाने बैठे तो सब लोग दही खा रहे थे, लेकिन गिरिजा के पास दही नहीं थी। ये देखकर भुवन बोला,
दिव्या, माँ को दही नहीं दी?
बच्चों का तो पूरा पड़ता नहीं, अब बच्चों को दूध दूं या माँ जी को दही खिलाऊं? माँ जी को बेकार में ही खट्टा दही खाकर खांसी वगैरह हो जाएगी। वैसे भी बुढ़ापे में ये चीजें नुकसान देती हैं।
चेतन ने अपनी दही की कटोरी गिरिजा के सामने कर दी और कहा,
माँ, आप ये दही खा लो।
नहीं बेटा, तुम खा लो, वैसे भी बुढ़ापे में मेरे लिए ये चीजें जरूरी नहीं हैं। दिव्या और काजल ने एक दूसरे की तरफ को तिरछी निगाहों से देखा और मुंह बनाते हुए दोनों रसोई में चली गईं और रसोई में जाकर बड़बड़ाने लगी।
देखा दिव्या, इस बुढ़िया ने अपने बेटों को किस तरह कब्जे में किया हुआ है, अपनी उंगली पर नचाती है दोनों भाइयों को। सही कह रही हो दीदी, मन तो करता है कि या तो इन्हें यहाँ से भगा दूं या मैं ही घर छोड़कर चली जाऊं। अरे वाह, हम क्यों जाएं घर छोड़कर, हमारा घर है, अगर घर छोड़कर जाना है तो वो जाएंगी।
अगले दिन गिरिजा के सिर में बहुत तेज दर्द हो रहा था। भुवन ने देखा तो पूछा,
माँ, आज सिर पर पट्टी क्यों बांधे हुए हो?
बेटा बहुत तेज सिर में दर्द हो रहा है। हाँ।
आओ, मैं तुम्हारा सिर दबा देता हूँ।
भुवन सिर दबाने लगा। जब दिव्या ने देखा तो वह जल भुन गई।
देखा दीदी, मुझे तो कभी बुखार भी हुआ है तो एक गिलास पानी नहीं दिया, और देखो माँ का सिर कितने प्यार से दबा रहे हैं। मैं भी इनसे बहुत तंग आ गई हूँ दिव्या, अपना गुजारा तो हो नहीं रहा, ऊपर से इस बुढ़िया के खर्चे। कुछ तो करना ही होगा इनका। मन तो करता है कि हज के लिए भेज दूं कि एक बार जाएं और फिर वापस ही ना आएं। कल जाने दो दोनों भाइयों को ऑफिस, तब देखते हैं।
अगले दिन दोनों देवरानी जेठानी पूरी तैयारी के साथ बैठी थी। गिरिजा ने देखा सारा काम पड़ा है और दोनों बहुएं फिर से अपने कमरे में जाकर सो गई हैं। बहू कहाँ चली गई? ग्यारह बज रहे हैं, सारा काम पड़ा है और तुम सो रही हो। काजल और दिव्या दनदनाती हुई बाहर आई और बोली,
हम क्या सो भी नहीं सकती? बहू है इस घर की, नौकरानी नहीं। जब देखो तब हुक्म चलाती रहती हो। आखिर काम आप भी तो कर सकती हो। अभी हट्टी कट्टी हो, दो लोगों की खुराक खाती हो। हाँ, ये काम क्यों करेंगी? ये तो महारानी है। बेटे इनके सिर पैर दबा देते हैं, बहुएं तो उन्होंने नौकरानी बनाई हुई हैं, मुफ्त की खाती हैं, मजे तो इनके हैं।
ये क्या कह रही हो बहू, मैं मुफ्त की खाती हूँ। अब मैं इस घर एक दिन भी नहीं रह सकती।
धमकी किसे दे रही हो? जहां कल जाना हो अब चली जाओ। वैसे भी आपके बेटे आपको वृद्धाश्रम भेजने की सोच रहे हैं। अब वो आपको पालें या अपने बच्चों को?
मेरे बेटे मुझे वृद्धाश्रम भेजने की सोच रहे हैं। ठीक है, मैं खुद ही यहाँ से चली जाती हूँ। चलते चलते वह कहीं रास्ते में सड़क के किनारे एक जामुन के पेड़ के नीचे बैठ गई। सुबह से शाम हो गई, न खाना न पीना। वह थक कर लेट गई तो उसे नींद आ गई। अगले दिन जब सुबह आंख खुली तो उसके पास बहुत सारे जामुन पड़े हुए थे। वह कल से भूखी थी, इसलिए उसने सारे जामुन इकट्ठे करके ढेरी बना ली और कुछ जामुन खा लिए। उधर से निकलते हुए लोगों ने जामुन की ढेरी देखी तो पूछ बैठे,
जामुन कैसे दिए हैं अम्मा?
अरे नहीं, मैं ये जामुन बेच नहीं रही। अगर तुम्हें खानी है तो ऐसे ही खा लो।
अरे नहीं अम्मा, कुछ तो आपको लेना ही पड़ेगा।
गिरिजा ने उनके हाथ में मुट्ठी भर जामुन दे दी और वो लोग गिरिजा को जबरदस्ती कुछ पैसे पकड़ा गए। गिरिजा सोचने लगी, नहीं नहीं, ये तो भीख है, क्या मैं भीख मांगकर गुजारा करूंगी? लेकिन पेट भरने के लिए कुछ तो करना ही पड़ेगा। लगता है इस पेड़ का कोई मालिक नहीं है। कुछ दिन मैं इस पेड़ के जामुन बेचकर गुजारा कर लूंगी। गिरिजा अब उस पेड़ के जामुन बेचकर दिन गुजार लेती और रात को वहीं सो जाती।
एक दिन वह भी आया जब पेड़ की सारी जामुन खत्म हो गई। लोग कहने लगे,
महीने भर से बेचारी जामुन बेचकर गुजारा कर रही थी, अब गरीब बुढ़िया क्या करेगी?
गिरिजा को बाजार से जामुन खरीदकर बेचनी पड़ी। एक दिन गिरिजा मंडी से जामुन ला रही थी। अचानक से वह चेतन की गाड़ी से टकरा गई और गिरकर बेहोश हो गई। चेतन ने बाहर निकलकर देखा तो अपनी मां को ऐसी हालत में देखकर चौंक गया। उसने हैरानी से पूछा,
उठो माँ, तुम्हारी हालत ये कैसे हो गई? आप तो अपनी सहेलियों के साथ दो महीने के लिए घूमने निकली थी। चलो अब घर चलो माँ, तुम्हारे बिना घर घर नहीं लगता।
घर? उस घर में मैं कैसे जाऊं जहां से तुम मुझे वृद्धाश्रम भेजने वाले थे?
किसने कहा तुमसे मैं और अपनी माँ को वृद्धाश्रम भेजूंगा?
तो बहू क्या झूठ बोल रही थी?
घर चलो माँ, आज सब दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा।
चेतन गिरिजा को घर ले गया। ये बात उसने भुवन को भी बताई। गिरिजा को देखकर काजल और दिव्या का तो रंग उड़ गया। काजल पूछती है,
माँ जी, आप आप आ गई? हो गया आपका सैर सपाटा?
चेतन और भुवन ने दोनों को खूब डांट फटकार लगाई।
अब बोलो क्या कहा था कि माँ जी का घर में मन नहीं लगता, इसलिए सहेलियों के साथ सैर सपाटा करने गई हैं। अरे तुम्हें क्या पता हमारी माँ जामुन बेचकर अपना पेट भर रही थी। लोग इन्हें गरीब जामुन वाली बुढ़िया कहकर पुकार रहे थे।
हमें माफ कर दो, हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई। आप लोगों का माँ के साथ ज़रूरत से ज़्यादा प्यार देखकर जलन होने लगी थी, लेकिन अब हमारी आंखें खुल गई हैं। अब दोबारा ऐसा कभी नहीं होगा।
बस करो तुम दोनों, छोड़ दो बहुओं को। मैं इन्हें माफ करती हूँ, अब तुम दोनों भी इन्हें माफ करो। चेतन और भुवन ने उन्हें छोड़ दिया। दोनों बहुएं गिरजा के पैरों में गिरकर रोने लगी। गिरिजा ने उठकर उन्हें गले से लगाते हुए कहा, तुम दोनों माँ और बच्चों का प्यार देखकर कैसे जल सकती हो? आखिर तुम भी तो माँ हो। खैर छोड़ो और अब एक नई शुरुआत करो। मैं तो चली जामुन के पेड़ के नीचे बैठने, वहां मेरी बहुत अच्छी पहचान बन गई है। उनका दुख दर्द सुनकर मैं अपने दुख भूल जाती थी। वो लोग इंतजार कर रहे होंगे कि जामुन वाली बुढ़िया नहीं आई।
जामुन वाली बुढ़िया?
हाँ, जामुन वाली बुढ़िया, लेकिन खाने के समय तक आ जाऊंगी। ये मत सोचना कि बला टली।
नहीं माँ जी, अब हम आपको कहीं नहीं जाने देंगे और हमेशा आपकी सेवा करेंगी।
ये सुनकर गिरिजा हंस पड़ी। <laughs> अल्ताफ एक चरवाहा था। कुछ समय पहले एक दुर्घटना में उसका एक हाथ कट गया। एक हाथ से वह कोई काम नहीं कर पाता था, इसलिए वह गांव के मुखिया के मवेशियों को चराने लगा। मुखिया उससे बोला,
मैं केवल पंद्रह सौ रुपए महीने दे सकता हूं।
इस पर अल्ताफ ने कहा,
मालिक, आप जो सही समझे दे देना, मगर मुझे काम की जरूरत है।
मुखिया ने उसे कभी पूरे पैसे नहीं दिए। वह हमेशा उसे सौ दो सौ रुपए कम ही देता था। एक बार अल्ताफ ने मालिक से कहा,
मालिक, अब की बार तो पूरे पैसे दे दीजिए। आप तो जानते हैं कि हमारी ईद आ रही है, घर में छोटे छोटे बच्चे हैं, उनके लिए नए कपड़े सिलवाने हैं और सबको अलग अलग ईदी भी तो देनी पड़ती है। अरे ले जा अल्ताफ, तुम मेरी गाय भैंसों का दूध भी तो निकाल लेते हो। नहीं मालिक, अल्लाह की कसम खाता हूँ, मैंने कभी आपकी गाय भैंसों का दूध नहीं निकाला। मैं गरीब हूँ पर बेईमान नहीं हूँ। ले पकड़ पचास रुपए और ले, लेकिन उन्हें अच्छे से चराया कर। ठीक है मालिक।
केसर, जो अल्ताफ की पत्नी थी, बोली,
ये क्या अल्ताफ मियाँ, अब की बार भी आपके मुखिया ने पूरे महीने के सिर्फ एक हजार पचास रुपए दिए हैं।
हाँ बेगम, बहुत मिन्नतों के बाद पचास रुपए बढ़ा कर दिए हैं।
लेकिन ईद आ रही है और घर में कुछ भी नहीं है, बच्चों पर नए कपड़े नहीं हैं। कितनी बार कहा है कि कहीं कुछ और काम देख लो, मगर आपको तो कुछ करना ही नहीं है।
क्या बेगम, तुम भी हमेशा ताने कसती रहती हो। अगर आज मैं हाथ से अपाहिज नहीं होता तो कुछ भी काम कर लेता।
आ, माफ करना, मेरा मतलब आपको ताना कसना नहीं था।
तभी बाहर से अप्सा दौड़ती हुई आई और बोली,
अब्बू, आज तो आपको पगार मिली होगी, इस बार तो हमें ईदी दोगे ना? हमें भी बाजार जाना है और वहां से शबनम आपा जैसे झुमके लेने हैं।
केसर ने उससे कहा,
बेटा, शबनम के अब्बू बहुत रईस हैं, किसी की होड़ नहीं करनी चाहिए। जितनी रकम के वो झुमके हैं ना, उतनी तो तुम्हारे अब्बू की पगार भी नहीं है। हाँ।
पीछे से आयत और रूही भी आकर केसर से चिपक गई और बोली,
अम्मी, हमें भी पैसे दो ना। मैं क्या करूं, कहाँ से बच्चियों की ख्वाहिश पूरी करूं? या अल्लाह, कुछ तो हम पर अता फरमा।
बाहर से एक फकीर ने आवाज दी,
आमीन। अल्लाह तुम्हारी मुराद जरूर पूरी करेगा। बहुत जल्द तुम्हारा वक्त बदलने वाला है।
अब इस फकीर बाबा को मैं क्या दूं?
मुझे कुछ नहीं चाहिए, मैं तो इधर से गुजर रहा था तो जाते हुए तुम्हारी बातें सुन ली, सोचा तुम्हें दुआ देता जाऊं। अल्लाह आपकी उम्र दराज करे।
अगले दिन अल्ताफ मुखिया के खेत में गाय भैंस चरा रहा था। उसे कहीं से किसी लड़की के रोने और चिल्लाने की आवाज आई।
अल्ताफ ने देखा वह आवाज सड़क के किनारे एक कोठी से ही आ रही थी। आवाज बढ़ती ही जा रही थी। अल्ताफ ने कोठी के पास जाकर खिड़की से देखा कि एक औरत और एक लड़का किसी लड़की का गला दबाकर मारने की कोशिश कर रहे हैं।
रुको, छोड़ो इसे, मैं अभी पुलिस को बुलाता हूँ। अरे बचाओ बचाओ, ये लोग इस लड़की का गला दबाकर मार रहे हैं।
मुझे बचा लो भैया, ये मेरी माँ और भाई मुझे मार डालेंगे।
अल्ताफ की आवाज सुनकर आस पड़ोस के सब लोग घरों से बाहर निकल आए।
अरे भाइयों बचाओ, मेरे साथ इसकी मदद करो, नहीं तो वो बेचारी मर जाएगी।
इस तरह उन्होंने लड़की को बचा लिया और उन दोनों को पुलिस के हवाले कर दिया। वह लड़की अल्ताफ के पैरों में गिर गई और बोली,
भैया, अगर आज आप समय पर नहीं पहुंचते तो मेरी सौतेली माँ और भाई मुझे मार डालते।
नहीं बहन, तुम्हारी चीखें सुनकर मैं खुद को यहाँ आने से रोक नहीं पाया। मैं यहीं पास के खेत में मालिक के मवेशी चरा रहा था।
नीलम बोली,
मेरा भाई एक नंबर का अय्याश और आवारा है, इसलिए मेरे पिता ने मरने से पहले ये सारी जायदाद, ये कोठी सब मेरे नाम कर दी। इसीलिए ये लोग मुझे मारकर सब कुछ हड़प लेना चाहते थे।
अब तुम महफूज हो बहन, खुदा तुम्हारी हिफाजत करे। पास के गांव में ही रहता हूँ, कभी कोई ज़रूरत हो तो बुला लेना। अच्छा चलता हूँ, मवेशी मालिक के यहाँ छोड़ने हैं, अगर देर हो गई तो पूरे पैसे नहीं देंगे।
कितने पैसे मिलते हैं तुम्हें?
पंद्रह सौ तय हुए थे, लेकिन हजार ही देते हैं। हाथ से अपाहिज होना इसलिए करना पड़ता है। तीन तीन बेटियां हैं जिनके लिए पूरे महीने भर काम करके हजार रुपए कमा पाता।
भैया, कल से तुम मेरे यहाँ काम करने आ जाना।
आपके यहाँ मैं क्या काम करूंगा?
सिर्फ यहाँ बैठकर ये देखना कि इस घर में मेरी इजाजत के बिना कोई ना आए। वैसे भी अब मैं इस घर में अकेली रहूंगी। तुमने मुझे बहन कहा है, तुमसे ज्यादा भरोसा मैं और किस पर कर सकती हूँ। तुम क्या आओगे?
अल्ताफ बहुत खुश हुआ। वह बोला,
ठीक है बहन, मैं जाकर बच्चों को बताता हूँ, वो बहुत खुश होंगे। चार दिन बाद ईद है, मेरी बेटियां ईदी के लिए बहुत आस लगाए बैठी हैं। और कैसर, वो तो हजार बार अल्लाह का शुक्र मनाएगी।
अल्ताफ ने जब घर आकर ये बात केसर और बच्चियों को बताई तो वो बहुत खुश हुई। अगले दिन अल्ताफ नीलम के यहाँ गया।
आ गए भैया, अब बस तुम्हें यहाँ कुर्सी डालकर बैठना है और किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो मुझे आवाज़ लगा देना।
बहन, हम मुस्लिम हैं और तुमने हिंदू होते हुए भी मुझ पर इतना भरोसा किया है।
इंसानियत से बड़ा कोई मजहब नहीं होता। आज मैं तुम्हारी वजह से ही तो जिंदा हूँ। मैंने तुम्हारी इंसानियत देखी थी, नहीं तो वो वहशी लोग मुझे मार डालते।
शुक्रिया बहन।
दो दिनों बाद अल्ताफ बोला,
बहन, कल हमारी ईद है, हम गरीब लोग हैं, ज्यादा कुछ तो हमारी हैसियत नहीं, लेकिन कैसर ने बहुत जोर देकर कहा है कल के लिए तुम्हें अपने घर आने के लिए कहूं।
अल्ताफ भाई, भाभी से कहना मैं जरूर आऊंगी।
अगले दिन नीलम अल्ताफ से बच्चों की पसंद और उनकी उम्र पूछकर उनके लिए नए कपड़े, अप्सा के लिए झुमके और आयत रूही के लिए गुड़िया, मिठाई और बहुत सारा सामान लेकर उनके घर आई।
कैसर जल्दी आओ, देखो कौन आया है, जल्दी आओ, नीलम बहन आई हैं।
ईद मुबारक हो भैया।
आओ आओ बहन, आपको भी ईद मुबारक।
आप आप आओ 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 बैठो, हम गरीबों के घर में आप आई हैं, ये हमारी खुशकिस्मती है। नहीं भाभी, ऐसा मत कहिए, जब मैंने अल्ताफ को भाई माना है तो अब तो आना जाना होता ही रहेगा।
इतना प्यार देखकर केसर की आंखें खुशी से भर आईं। नीलम बोली,
अरे भाभी, अपने हाथ की बनी सेवैयां नहीं खिलाओगी? और बच्चे कहाँ हैं, बुलाओ उन्हें।
तीनों लड़कियां सहमी सी नीलम के पास आकर खड़ी हो गईं। नीलम ने तीनों को नए कपड़े दिए, अप्सा को झुमके और आयत और रूही को गुड़िया और मिठाइयां दी। तीनों बच्चे खुशी से नाचने लगे। केसर बोली,
बच्चों, तुम अपनी बुआ को शुक्रिया बोलो, आज उनकी वजह से हम गरीबों के घर में ईद मनी है। भाभी, त्योहार तो सबके एक जैसे होते हैं, ईद हो या दिवाली, अब हम सारे त्योहार मिलकर मनाएंगे।
खाना खाने के बाद जब नीलम जाने लगी तो केसर ने उसे पचास रुपए दिए। नीलम ने हैरानी से पूछा,
अ, ये क्या है भाभी? कुछ नहीं, हमारे यहाँ इसे ईदी कहते हैं। ज्यादा कुछ तो हमारे पास है नहीं, इसलिए इसको ही हमारी दुआ समझकर कबूल कर लो।
नीलम ने मुस्कुराते हुए केसर को गले से लगा लिया और कहा,
भाभी, जो आपने मुझे मान और प्यार दिया है उससे बढ़कर कुछ नहीं है। अगली ईद पर फिर आऊंगी और आप मेरे लिए सेवैयां बनाकर रखना।
और फिर नीलम ईदी लेकर चली गई। ईद मुबारक हो।